आज हम भारत के भू आकृतिक प्रदेश उत्तरी तथा उत्तर पूर्वी हिमालय के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। तो देखिए, उत्तर एवं उत्तर पूर्वी हिमालय की पूर्व से पश्चिम या पश्चिम से पूर्व की जो लंबाई है वह है 2500 किलोमीटर। इसकी चौड़ाई उत्तर से दक्षिण में है, वो पश्चिम के अंतर्गत अर्थात पश्चिमी हिमालय में तो 400 किलोमीटर है और पूर्वी हिमालय में है 160 किलोमीटर। अब देखते हैं उत्तर से दक्षिण की ओर हिमालय का विभाजन। उत्तर से दक्षिण की ओर हिमालय का विभाजन, तो इसको पांच भागों में बांट रखा है हमने। पहला है ट्रांस अथवा परा हिमालय, दूसरा है महान हिमालय, तीसरा है लघु हिमालय, चौथा है शिवालिक हिमालय और पांचवा है उत्तर पूर्वी हिमालय। अब देखो, ट्रांस हिमालय में अगर हम मानचित्र पे देखेंगे तो काराकोरम पर्वत श्रेणी आ रही है, लद्दाख आ रही है, जोस्कर आ रही है, कैलाश पर्वत श्रेणी आ रही है, ये सब आ रही है ट्रांस हिमालय में। इसके बाद महान हिमालय, यहाँ अगर हम पश्चिम से पूर्व की तरफ देखें तो इस तरह से विस्तृत है। इसके नीचे आ जाता है लघु हिमालय और इसके नीचे आ जाता है शिवालिक हिमालय। अब बचती है आपके उत्तर पूर्व की पहाड़ियाँ या उत्तर पूर्वी हिमालय, तो वो यहाँ पे आता है, इसके अंतर्गत उत्तर पूर्वी भारत का भाग है ये। अब देखो आप, ये एक तो लोकेशन आपको ध्यान होनी चाहिए मानचित्र पर कि काराकोरम कहाँ है, लद्दाख कहाँ है, जोस्कर कहाँ है। कई बार ये प्रश्न पूछे जाते हैं, तो मानचित्र पर विशेष ध्यान दें आप। इसके बाद देखो, एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कई बार कि ट्रांस हिमालय को महान हिमालय से क्या पृथक करता है। तो देखिए, यहाँ मैंने बता रखा है, ट्रांस हिमालय को महान हिमालय से पृथक करता है I T S Z. I T S Z की फुल फॉर्म है इंडस सांगपो सचर जोन। इसके बाद अगला प्रश्न है कि महान हिमालय को लघु हिमालय से क्या पृथक करता है, तो वो करता है M C T, main central thrust. इसके बाद है कि लघु हिमालय को शिवालिक हिमालय से क्या पृथक करता है, तो वो पृथक करता है M B T, main boundary fault. Main boundary fault, यहाँ देख लीजिए आप ढंग से, ट्रांस हिमालय को महान हिमालय से जो पृथक करता है वो यहाँ पे I T S Z, Indus Tsangpo suture zone. महान हिमालय को लघु हिमालय से जो पृथक कर रहा है वो है M C T, main central thrust. और शिवालिक लघु हिमालय को शिवालिक हिमालय से जो पृथक कर रहा है वो है आपके मेन बाउंड्री फॉल्ट। अब एक एक करके हम देखेंगे इनके बारे में कौन कौन सी चोटियाँ मिल रही है, क्या विशेषताएं हैं। तो पहला है ट्रांस अथवा परा हिमालय। यहाँ पे भारत की सबसे ऊंची चोटी मिल रही है गॉडविन ऑस्टिन, जिसे केटू भी कहते हैं। इसकी ऊंचाई है 8611 मीटर। तो इसकी ऊंचाई भी आपको याद होनी चाहिए क्योंकि भारत की ये सबसे ऊंची चोटी है।
इसके बाद देखते हैं हम वृहत अथवा महान हिमालय। यहाँ पाई जाने वाली कुछ प्रमुख चोटियाँ हैं माउंट एवरेस्ट 8848 मीटर, संसार की सबसे ऊंची पर्वत चोटी नेपाल में है ये। इसके बाद कंचनजंगा आठ हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे मीटर, मकालू आठ हज़ार चार सौ इक्यासी मीटर, धौलागिरी आठ हज़ार एक सौ बहत्तर मीटर, अन्नपूर्णा आठ हज़ार अठहत्तर मीटर, नंदा देवी सात हज़ार आठ सौ सत्रह मीटर। तो ये सब पर्वत चोटियाँ मिलती है वृहद अथवा महान हिमालय में। इसके बाद लघु हिमालय में देखो क्या क्या मिल रहा है। लघु हिमालय में पीर पंजाल श्रेणी मिलती है। पीर पंजाल श्रेणी कौन से राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश में है? तो यह है आपके जम्मू कश्मीर में। धौलाधर श्रेणी हिमाचल प्रदेश में है, मसूरी श्रेणी उत्तराखंड में है और महाभारत श्रेणी नेपाल में है। इसके बाद हम देखते हैं आगे कि लघु हिमालय में कुछ प्रमुख पर्यटन स्थल भी मिलते हैं। कौन कौन से? शिमला, मसूरी, नैनीताल, दार्जिलिंग, जहाँ लोग अपनी छुट्टियाँ बिताना पसंद करते हैं। तो ये प्रमुख पर्यटन स्थल जो हैं वो लघु हिमालय में है। इसके बाद आता है शिवालिक हिमालय। <clears throat> शिवालिक हिमालय, इसमें मिलने वाली घाटियों को पश्चिम में तो कहते हैं दून और पूर्व में कहते हैं दार। जैसे आपने नाम सुना होगा देहरादून, तो देहरादून एक घाटी है और हरिद्वार ये पूर्व में मिलने वाली घाटियों को कहते हैं। तो देहरादून हरिद्वार लगभग नाम सभी ने सुन रखा होगा आपने, दोनों उत्तराखंड में है ये। इसके बाद आ जाओ आप उत्तर पूर्वी हिमालय। उत्तर पूर्वी हिमालय तो इसमें जो अलग श्रेणियाँ मिलती है उनको अलग अलग राज्यों में अलग अलग नाम से जाना जाता है। जैसे पटकाई बूम अरुणाचल प्रदेश में कहते हैं, नागा पहाड़ी से नागालैंड, मिजो पहाड़ी से मिजोरम, गारो खासी जयंतिया पहाड़ियाँ मेघालय में मिलती है, डाफला मिरी अबोर मिशमी ये मिलती है अरुणाचल प्रदेश में। इनको मानचित्र पे भी देखेंगे अभी। तो अब जो अपन ने अभी चोटियाँ देखी थी वृहद हिमालय की, उनकी लोकेशन अपन मानचित्र पे देख लेते हैं। तो देखो ये है केटू गॉडविन ऑस्टिन। इसके बाद नंदा देवी, ये उत्तराखंड में है चोटी। धौलागिरी, अन्नपूर्णा, माउंट एवरेस्ट और मकालू, ये जो पर्वत चोटियाँ ये नेपाल में है। और कंचनजंगा अपने सिक्किम में है, ये सिक्किम में है कंचनजंगा। इसके बाद ये पूर्व की जो पहाड़ियाँ हैं इनकी भी लोकेशंस बता रखी है, जैसे ये डाफला, मिरी, अबोर और मिशमी। ये जो है आपके डाफला, मिरी, अबोर, मिशमी अरुणाचल प्रदेश में है। पटकाई बूम जो है वो अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार की सीमा बनाती है। नागा पहाड़ियाँ नागालैंड में है ही, मणिपुर पहाड़ियाँ मणिपुर में है और मिजो की पहाड़ियाँ मिलती है आपके मिजोरम में। तो इसका आपको अभ्यास करना पड़ेगा, मानचित्र पे बना के अभ्यास कीजिए। अब हम देखते हैं हिमालय का प्रादेशिक विभाजन। ये अभी हमने देखा था उत्तर से दक्षिण की ओर विभाजन, अब देखते हैं प्रदेशों के आधार पर विभाजन कैसे किया हुआ है हिमालय का, वो देखते हैं हम। तो देखिए ये मानचित्र में <clears throat> इससे पश्चिम वाला हिस्सा जो है वो है कश्मीर हिमालय। इसके बाद यहाँ पे है ये हिमाचल और उत्तराखंड हिमालय, फिर नेपाल वाला पार्ट नेपाल हिमालय, उसके बाद दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय। दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल में है और सिक्किम में जो चोटियाँ मिलती है उसके आधार पर सिक्किम हिमालय। उसके बाद अरुणाचल हिमालय और छठा है आपके पूर्वी पहाड़ियाँ और पर्वत। तो हिमालय का प्रादेशिक विभाजन है कश्मीर हिमालय, हिमाचल और उत्तराखंड हिमालय। नेपाल हिमालय वैसे प्रादेशिक विभाजन में आता है, परंतु नेपाल अलग देश है तो इसे हम सम्मिलित नहीं करते हैं, इसलिए आप इसे छोड़ दीजिए। चौथा पार्ट हो जाएगा हमारा दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय, पांचवा अरुणाचल हिमालय और छठा है पूर्वी पहाड़ियाँ और पर्वत, पूर्वी पहाड़ियाँ और पर्वत। ठीक है, अब आगे चलते हैं। तो एक एक करके हम इनके बारे में पढ़ेंगे। पहला है कश्मीर या उत्तर पश्चिमी हिमालय। तो कश्मीर हिमालय में कौन कौन सी पर्वत श्रेणियाँ मिलती है? देखो, काराकोरम मिलती है, लद्दाख मिलती है, जोस्कर मिलती है और पीर पंजाल मिलती है। इनकी लोकेशंस अपन मानचित्र में पहले ही देख चुके हैं। दर्रे कौन कौन से मिलते हैं? जोजिला, बनिहाल, फोटूला और खरदुंगला। ये जो दर्रे हैं ये मिलते हैं आपके कश्मीर हिमालय में। ये इनकी लोकेशन ध्यान होनी चाहिए आपको दर्रों की, कई बार पूछा जाता है प्रश्न। इसके बाद है कि कौन कौन सी झीलें मिल रही है, ये भी देखिए। तो झीलों में डल झील बहुत प्रसिद्ध झील है, वुलर झील, पागांगसो, पागांगसो झील, ये सब मिलती है कश्मीर हिमालय में। नदियाँ, नदियाँ मिलती है कश्मीर हिमालय में सिंधु, झेलम, चेनाब, ये सभी नदियाँ कहाँ बहती है? कश्मीर हिमालय में बहती है। इसके अलावा एक स्थलाकृति मिलती है कश्मीर हिमालय में करेवा करके। क्या होता है करेवा? चिकनी मिट्टी आदि पदार्थों का हिमोढ़ पर मोटी परत के रूप में जमाव। जब हिमोढ़ पर चिकनी मिट्टी जैसे कई पदार्थ जम जाते हैं मोटी परत के रूप में, तो उसे हम कश्मीर में कहते हैं करेवा। अब हम हमारा दूसरा हिमालय देखते हैं, हिमाचल और उत्तराखंड हिमालय। हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड राज्य के अंतर्गत आता है। इसमें कौन कौन सी पर्वत श्रेणियाँ हैं? आपके धौलाधर है एक तो इसमें, नागतीभा पर्वत श्रेणियाँ, ये ध्यान होना चाहिए कि कहाँ पे है, कौन से हिमालय के अंतर्गत है। दर्रे देखो, बारालाचाला, बारालाचाला दर्रा जो है वो हिमाचल प्रदेश में है। शिपकिला दर्रा भी हिमाचल प्रदेश में है। नीति दर्रा, माना दर्रा, ये दोनों उत्तराखंड में है। और रोहतांग पास या रोहतांग दर्रा जो है वो हिमाचल प्रदेश में है। नदियाँ कौन कौन सी मिल रही हैं? रावी मिल रही है, व्यास मिल रही है, सतलुज मिल रही है, यमुना, घाघरा, ये सब नदियाँ यहाँ पे बहती है। फूलों की घाटियाँ मिलती है उत्तराखंड में। इसके अलावा दून स्थलाकृति पहले पढ़ी थी, देहरादून। इसके अलावा गंगोत्री, यमुनोत्री, केदारनाथ, बद्रीनाथ आदि जो हिंदू तीर्थ स्थल हैं वो भी यहीं पे मिलते हैं। इसके बाद तीसरा हिमालय है हमारा दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय, पश्चिम बंगाल और सिक्किम के अंतर्गत। यहाँ पे कंचनजंगा चोटी मिलती है, उसकी लोकेशन हम पहले ही देख चुके हैं। तिस्ता नदी मिलती है, चाय के बागान मिलते हैं, दार्जिलिंग की चाय बहुत प्रसिद्ध है। जेलेपला दर्रा मिलता है यहाँ पे, ठीक है, सिक्किम में है ये जेलेपला दर्रा। इसके बाद है अरुणाचल हिमालय। अरुणाचल हिमालय में पहाड़ियाँ आप देख ही रखे हो मानचित्र में पहले, मिरी, डाफला, अबोर और मिशमी पहाड़ियाँ। दर्रे बोमडिला दर्रा और दीफू दर्रा दोनों अरुणाचल प्रदेश में हैं। ये नदियाँ हैं यहाँ पे दिहांग, दिबांग और लोहित, दिहांग, दिबांग और लोहित नदियाँ। इसके बाद हम नीचे चलते हैं तो पांचवा भाग आता है इसका, पूर्वी पहाड़ियाँ और पर्वत। तो पूर्वी पहाड़ियों में नागा पहाड़ियाँ जो नागालैंड में है, मणिपुर, मीजो और पटकाई बूम पहाड़ियाँ। नदी बराक नदी जो मणिपुर में बहती है। इसके अलावा एक झील मिलती है यहाँ पे, लोकताक झील जो बड़ी प्रसिद्ध है, ये भी मणिपुर में है। इसके बाद हिमालय के प्रादेशिक विभाजन में एक वर्गीकरण भी अक्सर पूछ लिया जाता है, जो है सिडनी बुराड का हिमालय का प्रादेशिक विभाजन। सिडनी बुराड का हिमालय का प्रादेशिक विभाजन, तो इसने नदियों के आधार पर यह प्रादेशिक विभाजन किया था। जैसे सिंधु नदी से लेकर सतलज नदी के बीच में जो हिमालय है उसे नाम दिया गया पंजाब हिमालय, इसकी लंबाई है 560 किलोमीटर। इसी तरह सतलज नदी से लेकर काली नदी के बीच में जो हिमालय है उसे नाम दिया गया कुमाऊं हिमालय, इसकी लंबाई है 320 किलोमीटर। काली नदी से लेकर तिस्ता नदी के बीच में जो हिमालय है <clears throat> उसे नाम दिया गया नेपाल हिमालय, इसकी लंबाई है 800 किलोमीटर। और तिस्ता नदी से लेकर ब्रह्मपुत्र दिहांग तक जो हिमालय है उसे नाम दिया गया असम हिमालय, इसकी लंबाई है 750 किलोमीटर। तो कई बार परीक्षा में इनकी लंबाई भी पूछ ली जाती है या ये पूछ लिया जाता है कि सतलज और काली के मध्य कौन सा हिमालय है। तो लंबाई के आधार पर इनमें सबसे बड़ा है नेपाल हिमालय, जिसकी 800 किलोमीटर लंबाई है, और सबसे छोटा है सतलज और काली के मध्य स्थित कुमाऊं हिमालय। तो ये आज हमने पढ़ा है उत्तर और उत्तर पूर्वी हिमालय के बारे में। इसके लिए आप मानचित्र का अभ्यास कीजिए, जो जो मानचित्र इसमें मैंने बना रखे हैं उनको बनाने का प्रयास कीजिए, तो उससे आपका ये बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। इसकी पीडीएफ मैं नीचे लिंक में शेयर कर दूंगा। तो that's all from this video, thank you.